pm Narendra Modi ने गुरुवार को वैश्विक बौद्ध समिट का उद्घाटन किया। दो दिन चलने वाले शिखर सम्मेलन का आयोजन संस्कृति मंत्रालय द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ के सहयोग से 20 से 21 अप्रैल को राजधानी के अशोक होटल में किया जा रहा है। ऐसे में सम्मेलन को संबोधित करते हुए Pm Modi ने कहा, बुद्ध व्यक्ति से आगे बढ़कर एक बोध हैं।
बुद्ध व्यक्ति से आगे बढ़कर एक बोध है। बुद्ध स्वरूप से आगे बढ़कर एक सोच है। बुद्ध चित्रण से आगे बढ़कर एक चेतना है और बुद्ध की ये चेतना चिरंतर है, निरंतर है। ये सोच शाश्वत है, ये बोध अविस्मरणीय है।
वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अतिथि देवो भव को बुद्ध की इस धरती की परंपरा बताया।
बुद्ध की इस धरती की परंपरा है अतिथि देवो भव, अर्थात अतिथि हमारे लिए देवता के समान होते हैं। लेकिन भगवान बुद्ध के विचारों को जीने वाले इतने व्यक्तित्व जब हमारे सामने हो तो साक्षात बुद्ध की उपस्थिति का एहसास होता है।
ऐसे में इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ कैबिनेट के कई मंत्री भी मौजूद रहे, जहां केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने दो दिन चलने वाली इस समिट के बारे में जानकारी दी।
इस दो, दो दिवसीय फर्स्ट Global Buddhist summit का theme responses to contemporary challenges philosophy to practice रखा गया है। इस Global Buddhist summit में दुनिया के अलग-अलग 30 देशों से मोर देन 30 कंट्रीज लगभग 170 इंटरनेशनल डेलीगेट्स हिस्सा ले रही हैं। साथ ही विभिन्न देशों के एम्बेसडर्स और डिप्लोमेट्स इस समिट में भाग ले रही हैं।
वहीं Pm Modi ने इस कार्यक्रम में यूक्रेन युद्ध का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि बुद्ध के बताए रास्ते से ही इसका समाधान निकलेगा। उन्होंने कहा, आज दुनिया जिस युद्ध और अशांति से पीड़ित है, बुद्ध ने सदियों पहले इसका समाधान दिया था। आधुनिक विश्व की ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान सैकड़ों वर्ष पहले बुद्ध के उपदेशों से प्राप्त ना हुआ हो।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.